फिल्म मॉस्को सिटी में शुरू होती है और एक रूसी शिक्षक Slava Kolotiloff के इर्द गिर्द घूमती है। दृश्य में सलवा सड़क पे चलते हुए कॉल पर एक पब्लिशर से बात करते हुए दिख रहा है। यह पता चला है कि साल्वा यहाँ अपना नॉवल पब्लिश करने के लिए आया है, लेकिन पब्लिशर नॉवल पब्लिश करने से मना कर देता है, जिसके कारण सलवा दुखी हो जाता है और अपने आसपास ध्यान नहीं देता और अचानक से एक कार से टकरा जाता है और बेहोश हो जाता है। और जैसे ही उससे होश आता है वो देखता है कि एक सुंदर लड़की जिसका नाम नदिया है जो कार चला रही थी, वह अपने मंगेतर डान्या के साथ थी। नदिया सलवा को उठाती है और पूछती है कि उससे कहीं लगी तो नहीं, तभी पुलिस आ जाती है। डरा हुआ डान्या तुरंत नादिया पे दोष डाल देता है कि वह गाड़ी चला रही थी। सलवा उसकी सुंदरता देखकर पुलिस को झूठ बोलता है कि यह उसकी अपनी गलती थी। अंत में वे एक दूसरे को अपना परिचय देते हैं। वह दन्या से शादी न करने की सलाह देता है क्योंकि वह एक स्वार्थी व्यक्ति है। नादिया उसकी बात को इग्नोर करती है और वापस कार में चली जाती है, लेकिन फिर वह डान्या को छोड़कर और अपना बैग लेकर कार से निकल जाती है। वह सलवा के पास जाती है और उससे कहती कि उससे हॉस्पिटल जाना चाहिए इलाज के लिए। अगले सीन में सलवा के पैरों पर बड़ा प्लास्टर होता है। उसके बाद वे हॉस्पिटल से निकल जाते हैं और एक दूसरे की कंपनी को बहुत एंजॉय करते हैं। एक सप्ताह तक मॉस्को में साथ घूमने के बाद वो एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं। फिर एक हफ्ते बाद सलवा को अचानक अपने स्कूल के डायरेक्टर का फोन आता है। यह पता चलता है कि वह एक छोटे से शहर पॉल्चिकी से है और वह एक टीचर है। स्कूल डायरेक्टर उसे जल्द से जल्द लौटने के लिए कहता है और सलवा वापस आने के लिए एग्री होता है। सलवा जाने से पहले एक अंगूठी बनाता है और नादिया को प्रपोज करता है। नादिया बिना किसी हिचकिचाहट के अपनी पिछली अंगूठी उतार देती है और इस तरह से उसके प्रस्ताव को स्वीकार कर लेती है और वे खुशी से सगाई कर लेते हैं। फिर मूवी का सीन शादी से एक दिन पहले का हो जाता है, जहां नादिया अपनी मां के साथ अपनी शादी की पोशाक ट्राई कर रही है। इस बीच स्लावा घर वापस आ जाता है और क्लास में पढ़ा रहा होता है। जैसे ही स्कूल की घंटी बजती है, सलवा अपना इस्तीफा लेकर डायरेक्टर के पास जाता है। हालांकि वह मना कर देती है क्योंकि स्कूल में शिक्षकों की कमी है, लेकिन यह हमारे हीरो को रोकने के लिए पर्याप्त नहीं है और वह पत्र के बिना निकल जाता है। वह सीधे उस स्टेशन पर जाता है जहां मास्को के लिए उसकी ट्रेन अगले 30 मिनट में निकलने वाली है। अगले सीन में सलवा ट्रेन स्टेशन पर पहुंचता है और देखता है कि एक कार्यक्रम चल रहा है। यह पता चला है कि एक राष्ट्रीय रूसी बच्चों का फुटबॉल टूर्नामेंट अगले कुछ दिनों के लिए पलचिकी में आयोजित होने जा रहा है। सलवा इस पे ध्यान न देते हुए अपनी ट्रेन में जाने की कोशिश करता है, लेकिन एक रेलवे अधिकारी ने उसे यह कहते हुए रोक दिया कि मेयर भाषण देने वाले हैं। स्कूल के डायरेक्टर भी वही मौजूद हैं और वह सलवा को बुलाती है, लेकिन वह उससे बचता है और ट्रेन की ओर जाना जारी रखता है। इस बीच मेयर को एक आदमी द्वारा रोका जाता है जो स्पोर्ट्स कमेटी का एग्जामिनर होता है, और वह कहता है कि पॉल्ची की टीम में ऐसे खिलाड़ी हैं जो 12 साल से बड़े हैं, इसलिए जैसे ही एग्जामिनर टीम के पास पहुंचता है उनका कोच भाग जाता है। इस बीच सलवा ट्रेन तक पहुंच जाता है और पॉल्ची की टीम के ठीक पीछे खड़ा है। तभी स्पोर्ट्स एग्जामिनर उससे टीम का कोच समझ लेता है और उसे आदेश देता है टूर्नामेंट के लिए कल तक एक नई फुटबॉल टीम बनाए।
सलवा कंफ्यूज्ड है और अपनी ट्रेन टिकट और पासपोर्ट दिखाता है, समझाते हुए कि वह कोच नहीं है और कल उसकी शादी है। वह स्कूल के डायरेक्टर को भी बुलाता है उसके दावों की पुष्टि करे, लेकिन वह झूठ बोलती है कि वही कोच है, इसलिए एग्जामिनर उसका टिकट फाड़ देता है और उसे बताता है कि उसका पासपोर्ट उसे टूर्नामेंट के बाद ही प्राप्त होगा। यह सलवा को परेशान कर देता है क्योंकि अब उसके पास मास्को जाने के लिए कोई रास्ता नहीं है। तभी हिलबस्टिन नाम का एक आदमी सलवा को सलाह देता है कि उसे अपनी टीम को हरवा कर डिस्क्वालीफाई करवा लेना चाहिए ताकि उसका पासपोर्ट जल्दी मिल सके। अगले सीन में सलवा ट्रेन स्टेशन के अंदर है, जहां कारा नाम का एक लड़का उसका फोन चुरा लेता है और भागने की कोशिश करता है, लेकिन सलवा कारा को पकड़ लेता है और बच्चे को अपना फोन लेने के बाद जाने देता है। सलवा को तुरंत एक पुलिस अधिकारी संपर्क करता है जो एक बारह साल के जेबकतरे की तलाश में है। सलवा को इस बात का एहसास हुआ कारा टीम के लिए उपयुक्त उम्र का है तो वह अधिकारी को गलत दिशा में भेज देता है। वह फिर लड़के को ढूंढता है और उसे मना लेता है फुटबॉल खेलने के लिए। थोड़ी देर बाद सलवा कारा से पूछता है कि क्या उसके पास कोई और दोस्तों है उसकी उम्र के। कारा हाँ बोलता है और अपने दोस्त डेरेक से मिलाने के लिए सलवा को लेके जाता है, लेकिन पता चला कि डेरेक दूसरे लोगों से मिलने पर डरता है जो कि फुटबॉल टीम के लिए उपयुक्त नहीं है। बाद में कारा ने सलवा को अन्य दोस्तों से मिलवाया। अंत में टीम के लिए सभी ग्यारह खिलाड़ी इकट्ठा हो जाते हैं। सभी बेघर हैं और उनके माता पिता भी नहीं हैं। इसके बाद सलवा अंत में Nadia को फोन करता है और उससे कहता है कि वह मास्को नहीं आ पाएगा शादी के दिन। न आने के कारण में वो झूठ बोलता है कि उसे खतरनाक बैक्टीरिया की वजह से क्वारंटीन में रहना है। Nadia काफी हैरान है, लेकिन फिर भी वह सलवा की कंडीशन को समझती है। हालत को देखते हुए शादी से पहले की पार्टी करने का फैसला करती है ताकि उसकी तैयारी वेस्ट न जाए। अगले दिन का खेल पोल्चिकी और रोस्तोव नामक एक टीम के बीच में है। पहले हाफ में रोस्तोव का दबदबा रहा, उन्होंने खेल में दो गोल दागे। हाफ टाइम तक सलवा राहत महसूस करता है, लेकिन कारा सभी को बेहतर खेलने के लिए प्रेरित करता है और उसकी पेप टॉक काम कर जाती है और वे आश्चर्यजनक रूप से अच्छा खेलते हैं। गोल के बाद गोल करते हैं और अंत में वह जीत जाते हैं और स्कूल के डायरेक्टर, एग्जामिनर सभी आते हैं और सलवा को बधाई देते हैं। सलवा ये सब देख क्रोधित है क्योंकि उसे एक और मैच के लिए रुकना होगा जो कि एक दिन बाद में होने जा रहा है। वह Nadia को फोन करता है और झूठ बोलता है कि शादी को एक दिन और पोस्टपोन कर दे क्योंकि उसका एक एक्सीडेंट हो गया है। Nadia चिंतित हो जाती है और उसकी बात मान लेती है। अगले सीन में हमें यह पता चलता है हिलबस्टिन वास्तव में एक टीम का कोच है, इसलिए सलवा उसके पास जाता है और मैच हारने के आइडियाज पूछता है। हिलबस्टिन ने उसे लैक्सेटिव्स खरीद के कारा को देने को कहा क्योंकि वह है टीम का स्टार खिलाड़ी है। अगले दिन स्लाव लैक्सेटिव्स खरीदता है और इसे कारा के लिए पानी की बोतल में मिला देता है। बेखबर कारा इसे पी लेता है, यह मानते हुए कि यह एक एनर्जी ड्रिंक है। हालांकि लैक्सेटिव्स का कोई असर नहीं होता है और टीम आश्चर्यजनक रूप से अच्छा खेलती है। यह देखते हुए कि लैक्सेटिव्स ने असर नहीं किया तो सलवा खुराक बढ़ाता है और कारा को बुलाता है। एनर्जी ड्रिंक की एक और बोतल उसे पिलाता है।
इस बार लैक्सेटिव्स अपना काम करता है और कारा को खेल छोड़कर पास के एक टॉयलेट में भागना पड़ता है। इस बीच शादी की पार्टी में दानिया आता है और पार्टी में ही रुकने का फैसला करता है। दूसरे सीन में स्लावा को पता चलता है कि उसका गोलकीपर कॉपचिक विरोधी खिलाड़ियों को डरा रहा है। वह मदद के लिए हिल बस्टिन के पास जाता है। वो उसे कहता है कि उससे गोलकीपर को बदल देना चाहिए किसी ऐसे प्लेयर के साथ जो अन्य लोगों से डरता हो, और स्लाव तुरंत डेरेक के बारे में सोचता है। वह डेरेक के पास जाता है और उसे कॉपचिक के साथ बदल देता है। इसके परिणाम में सलवा की टीम गोल खाने लगती है, लेकिन डेरेक के साथी खिलाड़ी उसे गोल रोकने का तरीका सिखाने में कामयाब होते हैं, जिसके परिणामस्वरूप डेरेक एक पेशेवर गोलकीपर की तरह खेलने लगता है। दूसरे हाफ में दोनों टीमों का स्कोर बराबर हो जाता है और खेल का केवल एक मिनट बचा है, तभी पोल्चिकी को एक फ्री किक मिल जाता है। सलवा एक कमजोर खिलाड़ी को फ्री किक लेने का आदेश देता है। तभी कारा आता है और उस कमजोर खिलाड़ी की कमजोरी का फायदा उठाते हुए उसे बताता है कि फ्री किक कैसे लेना है। उसका प्लान काम कर जाता है और अपनी टीम के लिए मैच जिताने में कामयाब होता है। स्पोर्ट्स एग्जामिनर मैच को देखकर बहुत खुश हो जाता है और स्कूल डायरेक्टर को सलवा का पासपोर्ट देते हुए बोलता है कि सलवा को फाइनल से पहले मॉस्को न जाने दे। इस बीच स्लाव Nadia को कॉल करता है और यह पता लगने के बाद दुखी हो जाता है कि दानिया शादी की पार्टी में मौजूद है। वह Nadia को कहता है कि वह एक और दिन के लिए नहीं आ पाएगा। इसके बाद वो हिल बस्टिन की प्राइवेट बोट पे जाता है और स्लाव अपनी प्रॉब्लम्स हिल बस्टिन और उसके जर्मन दोस्त जॉर्ज को बताता है। वे उसे सलाह देते हैं कि वह अपनी टीम को फिजिकल ट्रेनिंग देकर शारीरिक रूप से थका दे। जॉर्ज फिर बोलता है कि कई सारे बॉक्सेस नाव से उतारना है और उन्हें यह कराने के लिए किसी की जरूरत है। स्लाव को एक विचार आता है और वह टीम को लेकर आता है। बच्चे उन भारी बक्सों को उतारने लगते हैं जिसके कारण सब थकने लगते हैं और इसी बीच बच्चों के बीच लड़ाई छिड़ जाती है और सलवा उन्हें रोकता है। अगले दिन डेरेक देर से आता है और सलवा उसे चालाकी से कमरे में बंद कर देता है क्योंकि लास्ट मैच में उसने बहुत अच्छी गोलकीपिंग की थी। जल्द ही मैच शुरू होता है और पालची की टीम का हर खिलाड़ी जल्दी ही थक जाते हैं, इसलिए टीम तीन पहले हाफ में तीन गोल खा लेती है, जिससे उनके जीतने की उम्मीद चकनाचूर हो जाती है। दूसरे सीन में सलवा पास के एक स्टॉल से जूस पी रहा था, तभी वह सुनता है कोई रो रहा है और वह उसके पास जाता है। वह देखता है कि कारा रो रहा है जिसने जीतने की सारी उम्मीद खो दी है। तब पता चला है कि उसका चैंपियनशिप जीतने का इरादा है ताकि वह अपने माता पिता को प्रभावित कर सके और वह उसके पास आ जाए। इससे सलवा को आभास होता है कि वह जो कर रहा है वह गलत है, इसलिए वह जल्दी डेरेक को कमरे से मुक्त करने के लिए जाता है। स्लावा तब हिल बस्टिन से टकराता है और बताता है कि अब वे जीतने के लिए खेलेंगे। इससे हिल बस्टिन नाराज हो जाता है, उससे बेनकाब करने की धमकी देता है। हालांकि सलवा हिल बस्टिन की बात को इग्नोर करता है और डेरेक को मुक्त करता है। सलवा जब ड्रेसिंग रूम में पहुंचता है तो देखता है कि बच्चों ने अपने नॉर्मल कपड़े पहन लिए हैं और वो हार मानने के लिए तैयार है और अंत में सलवा सब कुछ कबूल करता है। ऐसा करने से बच्चों को इतना गुस्सा आता है कि उन सभी ने सलवा को पीटा और वह बेहोश हो जाता है। जब वह जागता है तो स्कूल के डायरेक्टर उसे उसका पासपोर्ट देती है और सारी प्रॉब्लम्स के लिए माफी मांगती है।
कारा फिर उन दोनों को मैच देखने के लिए बुलाता है। सलवा मैच देखने के लिए पिच पे जाता है और अपना फोन चेंजिंग रूम में ही छोड़ देता है। तभी डान्या नदिया का फोन चुरा लेता है ताकि सलवा से बात कर सके। लेकिन स्कूल डायरेक्टर उसका फोन पिक करती है और डान्या एक लेडी की आवाज़ सुनकर फोन कट कर देता है और पार्टी में नदिया से कहता है कि उसे सलवा को सबके सामने कॉल करना चाहिए। नदिया जब सलवा को कॉल करती है तो डायरेक्टर कॉल पिक करती है, उसे सारी बात बताती है और माफी भी मांगती है सलवा को पॉलचिक से नहीं जाने देने के लिए। यह सब सुनने के बाद नदिया दुखी हो जाती है और कॉल कट कर देती है। इसके बाद गेम का सीन आ जाता है जहां पॉलचिक टीम ने चार गोल कर दिया है। वह जीत जाते हैं और फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लेते हैं। इससे सलवा बहुत खुश होता है और वह टीम के साथ जश्न मनाता है। बाद में वह नादिया को कॉल करता है और फिर से झूठ बोलता है। हालांकि नदिया ने शादी की पार्टी को तहस नहस कर दिया है जब उससे पता लगा कि वह उससे झूठ बोल रहा था। इसलिए नादिया उससे बताती है कि वह सब कुछ जानती है और अपना फोन बंद कर देती है। सलवा परेशान है लेकिन फिर भी वह फाइनल के लिए अपनी टीम को ट्रेन करने का फैसला करता है। इस बीच एक पुलिस अधिकारी को पता चलता है कि कई बक्से महंगे शराब के एक नाव से चोरी हो गए हैं और सर्विलांस फुटेज भी चोरी हो गया है। उसके बाद सलवा को हिलबस्टन से एक कॉल आता है जो उसे नाव पर बुलाता है। यहाँ पता लगता है कि हिलबस्टन ने सर्विलांस फुटेज चोरी की थी। उस रात की निगरानी फुटेज वह स्लाव को दिखाता है और ब्लैकमेल करता है कि उसके खिलाफ अंतिम मैच हार जाए। हिलबस्टन ने एक तिजोरी के अंदर सर्विलांस फुटेज रख दी और इसकी चाबी अपनी जेब में रखता है। उस रात पूरी पालचिक टीम एक साथ इकट्ठा होती है और फाइनल के लिए रणनीतियां बनाती है। तभी सलवा को याद आता है कि हिलबस्टन अपनी टीम के तीन गोल होने पर अपनी जैकेट उतार देता है, इसलिए उसने अपनी टीम से तीन गोल खाने का फैसला किया ताकि वह उसकी जैकेट से चाबी चुरा सके। सभी बच्चे सहमत होते हैं और इसलिए अगले दिन जब खेल शुरू होता है तो वे आसानी से तीन गोल खाते हैं। दुर्भाग्य से हिलबस्टन अपनी जैकेट नहीं उतारता। फिर सलवा स्कूल के डायरेक्टर को फ्लर्ट करने के लिए भेजता है और हिलबस्टन उसे अपनी जैकेट दे देता है और डायरेक्टर धीरे से चाबी निकाल लेती है और सलवा को दे देती है। फर्स्ट हाफ के बाद हिलबस्टन आखिरकार पता चलता है कि उसकी चाबी चोरी हो गई है। इस बीच स्लाव नाव पर जाता है और से डिस्क को सफलतापूर्वक ले लेता है। अब वह प्रॉब्लम से बाहर निकल चुके हैं तो सलवा स्कूल के डायरेक्टर को फोन करता है और उसे बताता है बच्चों को गंभीरता से खेलने के लिए कहो। फिर डेरेक और कारा तुरंत पिच पर आते हैं और ठीक से खेलना शुरू करते हैं और एक के बाद एक तीन गोल दागते हैं। इस बीच हिलबस्टन नाव पर पहुंच जाता है और वह जॉर्ज के साथ सलवा का सामना करता है। हिलबस्टन सलवा से डिस्क छीन लेता है और जॉर्ज उसे बंदी बनाने का प्रयास करता है। हालांकि सलवा भाग जाता है और स्पीड बोट को पकड़ लेता है जिससे हिलबस्टन भागने की कोशिश कर रहा था।
हिल्बस्टन अपने सामने ध्यान नहीं देता और किनारे पे जाके टकरा जाता है। सलवा फिर जल्दी से डिस्क को लेता है और फुटबॉल पिच पर भाग जाता है। उसके बाद हिल्बस्टन भी उसका पीछा करता है। सलवा डिस्क को चैंपियनशिप ट्रॉफी के अंदर छुपा देता है, लेकिन जल्द ही हिल्बस्टन को पता लग जाता है और वह ट्रॉफी लेने के लिए कूदता है, लेकिन तभी Nadia ट्रॉफी को अचानक हटा देती है। यह पता चला कि Nadia पोल्चिकी ये पता करने आई थी कि स्कूल डायरेक्टर की बात सच है कि नहीं। वह तब सलवा का सपोर्ट करती है और उसे ट्रॉफी दे देती है। उसी समय पोल्चिकी टीम लास्ट गोल करती है और फुटबॉल टूर्नामेंट की चैंपियन बन जाती है। सभी बच्चों और सलवा जीत का जश्न मानते हैं। मूवी के अंत में हम देखते हैं कि Nadia और सलवा की आखिरकार शादी हो जाती है। दूसरी ओर बच्चों को स्पोर्ट्स स्कूल में देखा जाता है जहां वे तैयारी करते हैं उनके अगले चैंपियनशिप मैचों के लिए। इस तरह के और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बटन को दबाना न भूलें और चैनल की मदद के लिए एक लाइक जरूर करें। Thanks for watching.